इस वीडियो में हम बात करेंगे एएमयू के Bscnursing कोर्स के बारे में। इसकी complete details, seat matrix, paper pattern, entrance examination, syllabus वगैरह सारी जानकारी इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाइए, इससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो सबसे पहले आपकी 2022 सेशन की अगर एप्लीकेशन फॉर्म की बात की जाए तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है उसकी लास्ट डेट आपकी है 17 मई 2022। तो आप 17 मई 2022 से पहले पहले अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर दीजिए। अब बात करते हैं आपके इसमें कोर्स के बारे में। तो आपका 4 इयर्स का कोर्स होता है, टोटल सीट इसमें 20 है। क्वालिफाइंग आपका जो Eligibility क्राइटेरिया है वो आपका 10+2 कंप्लीट होना चाहिए। 10+2 में आपका PHYSICS, CHEMISTRY, BIOLOGY होना चाहिए और एक English है वो कोर्स सब्जेक्ट आपका उसमें होना ज़रूरी है। और इसमें आपके 45% मार्क्स हैं वो आपके मिनिमम होना चाहिए। इसमें एज लिमिट है वो 17 साल मिनिमम रखी गई है। सिलेक्शन प्रोसीजर है वो आपका सीईटी होगा, आपका सेंट आपका जो एक टेस्ट होता है तो उस टेस्ट के बेसिस पे ही होगा, सीबीटी नहीं होगा। आपको ओएमआर बेस्ड ही आपका टेस्ट है वो आपका देना होगा। अब उस टेस्ट में आपके क्या-क्या पूछा जाएगा, सब्जेक्ट क्या-क्या आने वाले हैं, तो इसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आपके सब्जेक्ट है वो इसमें आपके PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY ये आपके आने वाले हैं। जो तीन सब्जेक्ट हैं ये 11th और 12th NCERT का आपका Complete Syllabus इनमें से पूछा जाएगा। और इसके अलावा आपके नर्सिंग एप्टीट्यूड का आएगा और आपका English सब्जेक्ट जो ग्रामर है 20 नंबर की ये भी आएगी। तो इस तरीके से आपका जो पेपर पैटर्न है उसको 5 पार्ट में डिवाइड किया गया है और 100 मार्क्स का रहेगा। और आपका इसमें नेगेटिव मार्किंग की बात की जाए तो 0.25 आपकी नेगेटिव मार्किंग है, जो काफ़ी सारे आपने देखा भी होगा, लेकिन आपकी 0.25 नेगेटिव मार्किंग है। ये आपकी इस एंट्रेंस टेस्ट केवल Bscnursing के लिए आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। तो आपने काफ़ी सारे वीडियोज़ भी देखे होंगे जिनमें देर बता रखा होगा कि आपकी नेगेटिव मार्किंग इसमें रहेगी, लेकिन इसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग है वो नहीं रहने वाली है। आपको जो करेक्ट आंसर रहेगा उसका एक मार्क्स मिलेगा और नेगेटिव मार्किंग इसमें कुछ भी नहीं है। तो आप PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY है 11th और 12th NCERT की, ये आपको कंप्लीट रीड करनी रहेगी। इसकी प्रिपरेशन के लिए दोस्तों हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जो ऑब्जेक्टिव ई बुक है उसका भी लिंक दे रखा है और जो थ्योरी बेस्ड ई बुक है उसका भी लिंक दे रखा है, तो आप उनकी हेल्प से आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर आपकी एग्जामिनेशन सेंटर की बात की जाए तो आपका एग्जामिनेशन सेंटर है वो ओएमआर बेस्ड रहेगा और जो सेंटर है केवल अलीगढ़ यूपी में ही आपका एग्जामिनेशन सेंटर है वो रहने वाला है। अगर इसमें आपके क्वालिफाइंग स्कोर की बात की जाए तो क्वालिफाइंग स्कोर है 50% मार्क्स तो आपको लाना ही होगा, जो आपका एडमिशन टेस्ट आपका रहने वाला है तो उसमें 50% मार्क्स तो लाना ही होगा, तो ये क्वालिफाइंग माने जाएंगे।
उसके बाद में मेरिट बेस पे आपका सिलेक्शन होगा, कैंडिडेट को मेडिकली फिट होना चाहिए। तो ये तो इसका हो गया आपका जो मेन क्राइटेरिया है वो। अब बात करें आपके इसकी एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में, तो एप्लीकेशन फ़ीस है वो आपकी रहने वाली है सिक्स हंड्रेड रुपीज़ सभी के लिए। सिक्स हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करनी रहेगी। और आपका जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन है, एंट्रेंस एग्जामिनेशन है वो आपका रहेगा 19 जुलाई 2022 को आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन है वो रहेगा। जैसा कि यहाँ पे जो है टेस्ट सेंटर केवल अलीगढ़ यूपी का ही दिया गया, तो वहाँ पे आपका एग्जामिनेशन सेंटर है वो रहने वाला है। अब अप्लाई किस तरीके से करना है, तो दोस्तों अप्लाई करने के लिए आपको ए एम यू एग्ज़ाम कंट्रोल, आपको A M U controllers exam ये आपको गूगल में डालना है, A dot A C dot in, ये गूगल में आपको फिल करना है। जो आपकी ए एम यू की एक कंट्रोलर एग्जाम्स है उसकी वेबसाइट पे आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा, वहाँ पे आपको बी एस सी नर्सिंग का लिंक आपको शो करेगा, तो वहाँ से जाके आप अपना अप्लाई कर सकते हैं। A M U controllers exams dot A C dot in ये इनकी वेबसाइट है, उस पर जाके आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। इसके अलावा पैरामेडिकल कोर्सेज भी हैं, यहाँ पे ऑप्टोमेट्री, आपके ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी, तो आप इनका भी देख सकते हैं, जिसमें आपकी यहाँ पे टोटल सीट है बीस है, पाँच आपकी लेटरल एंट्री के थ्रू है, तीस सीट आपकी ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी की है, पंद्रह सीट आपकी डायलिसिस थेरेपी टेक्नोलॉजी की है, जिसमें ये जो प्लस फाइव फाइव है ये लेटरल एंट्री के लिए है। लेटरल एंट्री का मतलब ये है कि जिन कैंडिडेट ने ए एम यू में ही अपने जो डिप्लोमा कोर्सेज है वो कर रखा है तो उन्हें डायरेक्ट सेकंड ईयर में एडमिशन मिल जाएगा, लेकिन उनका भी जो टेस्ट है वो होगा। तो यहाँ पे आप बाकी इसका डिटेल्स में देख सकते हैं। लेकिन एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो आपको यहाँ पे देखने वाली है। यहाँ पे जो एज क्राइटेरिया वो वहीं रखा गया है, आपका टेस्ट रहेगा और जो आपका टेस्ट पेपर है वो हंड्रेड मार्क्स का रहेगा, जिसमें आपके PHYSICS, CHEMISTRY, बॉटनी और जूलॉजी केवल ये तीन सब्जेक्ट ही आपके पूछे जाएंगे। इसमें आपको जो सबसे ज़्यादा देखने वाली चीज़ है वो आपको यहाँ पे देखनी है कि जो आपका रिकॉग्नाइजेशन है वो यहाँ पे दिया गया है। Candidate should note that BSc paramedical course are not recognised by the centre और स्टेट काउंसिल। तो इसने रिकॉग्नाइजेशन नहीं मिली है पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए, जो मैंने अभी आपको ऊपर बताया। अगर आप इनसे करना चाहते हैं ए एम यू से, तो आप पैरामेडिकल कोर्सेज की भी प्रिपरेशन या एडमिशन के लिए एंटर एग्जामिनेशन दे सकते हैं। तो दोस्तों आपकी प्रिपरेशन के लिए PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY जो 11th और 12th NCERT based आपका Syllabus आएगा वो आप three in one e book format में आपको ये ई बुक अवेलेबल करवाएगी। हार्ड कॉपी फॉर्मेट में नहीं, आपको ऑनलाइन डाउनलोड करनी होगी। ये आपकी थ्योरी बेस्ड ई बुक है, आप इसको अवेल कर सकते हैं। उन्नीस जुलाई को आपका एग्जाम है। और साथ ही आपकी जो OBJECTIVE BOOK है वो आपकी इसमें थ्री इन वन, जिसमें PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY तीनों के आपका इसमें Syllabus है वो Complete मिलेगा। तो आप जैसे एक चैप्टर Complete कर लेते हैं उसके तुरंत बाद में एक चैप्टर की आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इस बेसिस पे आपकी जो प्रिपरेशन है वो आपकी अच्छी हो जाएगी और आप अपना स्कोर भी अच्छा कर पाएंगे। दोनों ई बुक्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गया। अवेल किस तरीके से कर सकते हैं, बिल्कुल सिंपल सी प्रोसेस है। जैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा।
यहाँ पे इस तरीके से इंटरफेस आएगा, जैसे कि आपको OBJECTIVE BOOK अवेल करनी है तो आपको बाय नाउ पे क्लिक करना है। जैसे ही बाय नाउ पे क्लिक करेंगे आपको अपनी डिटेल्स फिल करनी है। जैसे ही बाय नाउ पे क्लिक किया इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसमें अपना नाम, अपनी एक्टिव ईमेल आईडी, अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स फिल करनी है और फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे पेमेंट के लिए पूछा जाएगा, PhonePe, Paytm, debit card, credit card, net banking, जो भी मोड हो उसे पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट कंफर्मेशन के बाद में आपको डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आएगा, तो वहाँ से आप अपनी ई बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहाँ से नहीं कर पाते हैं, जो ईमेल आईडी आपने यहाँ पे दी है इस पर भी आपको डाउनलोड फाइल का लिंक जाता है पेमेंट कंफर्मेशन के तुरंत बाद, तो वहाँ से भी आप अपनी ई बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरीके से ऑब्जेक्टिव और थ्योरी बेस्ड दोनों ई बुक को आप अच्छे से अगर फॉलो करेंगे तो अपना सिलेक्शन है वो PHYSICS, CHEMISTRY और BIOLOGY के बेसिस पर भी कंफर्म कर सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल के लिए ये अपडेट थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ में। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।